जय हिंद। आशा करता हूँ आप लोग बहुत ही बढ़िया होंगे। तो दोस्तों अभी क्या हुआ है कि हंगरे हंगरे का जो पीएम है सॉरी हंगरे का प्रेसिडेंट जो है पीएम या प्रेसिडेंट उन्होंने क्या किया है कि उन्होंने जो हाल फ़िलहाल में मतलब यूरोपियन यूनियन यूरोपियन यूनियन का मतलब यूरोपियन यूनियन ने सोचा था कि ये सैंक्शन लगा दिया जाए रसिया के ऑयल और गैस के प्रति, ताकि पूरे पूरे यूरोपियन यूनियन, जैसे पूरे यूरोपियन यूनियन में आपका हो गया टोटल तीस देश हो, होता है, तीस देश। तो अगर वहाँ पे क्या होता है कि टोटल सबको मिल के मतलब वोट दिया जाए, वोट देना होता है। नहीं तो अगर एक आदमी भी वोट नहीं दिया तो क्या होता है कि वो वेटो होता है, वेटो पावर होता है, जानते होंगे वेटो पावर का मतलब कि अगर एक आदमी भी वोट नहीं दिया तो वो वोट को खारिज किया जाएगा। तो यूरोपियन यूनियन का आ, मन था, मतलब प्रेसिडेंट जो है यूरोपियन यूनियन का, उन्होंने एक रेफरेंडम किया था जिसमें सबको एग्री होना था कि ताकि वो रसिया का ऑयल और गैस को माने ब्लॉक किया जाए। लेकिन हंगरे ने इस पे वेटो कर दिया, बोला कि मैं नहीं, हम नहीं कर पाएँगे क्योंकि हमारा पहले बात बोल रहा है कि देश हमारा जो लैंडलॉक कंट्री है, और दूसरा नंबर हमने ऑलरेडी काफ़ी हमारा कोई अल्टरनेट रूट भी नहीं है ताकि हम दूसरा रूट से आ, तेल मंगा सके और गैस मंगा सके, और हमारे पास अभी इतना फंड भी नहीं है। और दूसरा नंबर हमारा उनका जो पॉलिटिक्स के हिसाब से जो उनका पॉलिटिक्स का पोर्टफोलियो होता है, तो जब पीएम जब कोई भी चुनाव लड़ते हैं तो पी एक पोर्टफोलियो होता है, उसमें वो वादे करते हैं। तो हंगरी में आज के डेट में थोड़ा प्राइस राइजेस है, इन्फ्लेशन है, तो जो इनका जो प्रेसिडेंट है उन्होंने कहा था कि जब वो पावर में आएँगे तो तेल का दाम या गैस का दाम जो भी हो कम कर देंगे। तो अगर वो कह रहे हैं कि अगर अभी ये रसिया का अगर ऑयल और गैस को अगर ब्लॉक कर दिया जाए ये पूरा यूरोपियन यूनियन द्वारा, तो उनका क्या होगा कि एक प्राइस भी बढ़ जाएगा, फिर अल्टरनेटिव रूट भी नहीं है। इसलिए वो बोले कि अभी हम नहीं कर सकते, मतलब अभी हमारा आ, कोई अल्टरनेटिव रूट नहीं है, लेकिन जब अल्टरनेटिव रूट हमारा बिल्ड हो जाएगा तब हम इस पे सोचेंगे और हम सहमति देंगे। तो यही है दोस्तों, तो हम आगे बढ़ते हैं। अच्छा दोस्तों, हाल फिलहाल ना राखी इंडस वैली सिविलाइजेशन आपको पता है, इंडस वैली सिविलाइजेशन करीबन 1500 बीसी से लेके 600 बीसी तक का अंदर में इंडस वैली सिविलाइजेशन आता है। तो इंडस वैली सिविलाइजेशन में एक बहुत ही बड़ा साइट पाया गया है राखीगढ़ी, ठीक है। और राखीगढ़ी साइट ये किसके द्वारा, मतलब जो भी सर्वे होता है आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, ये इन्होंने फाइंड किया है राखीगढ़ी, और ये हरियाणा में है, ठीक है। और इसमें फाइंड किया गया है कि मतलब एक एक्सकेवेटेड, उन्होंने जब वो खोदते थे ना तो उसमें एक मैंने एक प्रॉपर तरीका से मैंने एक ज्वेलरी फैक्ट्री नहीं होती है, ज्वेलरी फैक्ट्री जैसा पाया गया था। एक प्रॉपर ड्रेनेज, एक प्रॉपर प्लेटफॉर्म सिस्टम था, जैसे दुकान होता है, जैसे मार्केट होता है, एक मार्केट जैसा प्रॉपर। और ये तो पाया ही गया था, ऊपर से वो उन्हें कुछ ओल्ड ज्वेलरीज भी मिला था, छोटा-छोटा जो गोल्ड के साथ मिक्स करके पहना जाता है, तो उनके हिसाब से और काफ़ी मात्रा में पाया गया था और उनके हिसाब से ये एक फैक्ट्री थी, इसीलिए यहाँ पे गोल्ड ज्वेलरी के काम वगैरह होते थे। और ये दिल्ली से ज़्यादा नहीं, डेढ़ सौ किलोमीटर का ही अंतर है, तो जो जिसको भी जाना है दिल्ली से जाके देख के आ सकता है, इंटरेस्टेड है तो। तो नेक्स्ट पे मूव करते हैं दोस्तों। इंडियन क्रिकेटर जो शेफाली वर्मा है, शेफाली वर्मा वुमन है, तो इनको अभी ब्रांड एंडोजर माने एम्बेसडर जैसे ही होता है, ब्रांड एंडोजर माने एक आपको ब्रांड को प्रमोट करना होता है, उनको चूज़ किया गया है किस लिए, बैंक ऑफ बड़ौदा के लिए, ठीक है। अब दोस्तों नीति आयोग इंडेक्स में 2022 का नीति आयोग इंडेक्स में केरला सबसे टॉप किया है, ठीक है, इनका पॉइंट सेवेंटी फाइव है। और बिहार जो है सबसे वर्स्ट परफॉर्मर है, प्रोड्यूसर जो भी परफॉर्मर। तो ये बहुत ही मतलब बहुत ही ख़राब बात है बिहार के लिए। और कम से कम इतने साल से बिहार लास्ट ही आ रहा है हर चीज़ में, थोड़ा बहुत बिहार को भी फोकस करना चाहिए। अभी आपको बता दे रहा हूँ, बिहार का जो सौ परसेंट पॉपुलेशन है ना, इसमें पचास परसेंट लोग, पचास परसेंट लोग माने गरीबी रेखा के अंदर आता है। माने मानिए कि अगर पाँच लोग खड़े हैं, दस लोग खड़े हैं, तो इसमें पाँच लोग होंगे कि जो बहुत गरीबी रेखा के अंदर होंगे, पाँच लोग थोड़ा ठीक ठाक होंगे। तो गरीबी रेखा कैसे मने कैसे एक सेकेंड, गरीबी रेखा कैसे मने ये खोजा जाता है, एजुकेशन को लेके, ठीक है, फिर इनकम को लेके और हेल्थ इंडेक्स। तो ये तीन चीज़ को देख के गरीबी रेखा मैंने पाया देखा जाता है। तो इस पर थोड़ा ध्यान देना चाहिए। और नीति आयोग से ओवरऑल डेवलपमेंट को देख के डाटा मैंने ये निकाला जाता है। और नीति आयोग एक थिंक टैंक बॉडी है जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इनका चेयरमैन है, और ये एक जनवरी 2015 में लागू हुआ था। और इनका इसके पहले जो था वो प्लानिंग कमीशन आया था। अब दोस्तों हमारा जो अगला है 2020 में ना, इंडिया 2020 का बात कर रहा हूँ, ठीक है, 2022 का भी डाटा आया नहीं है, 2020 का बात कर रहा हूँ, ये आप याद रखिएगा। इंडिया को द टेंथ पोजीशन पाया गया, जैसे एक से अगर 100 है तो इंडिया काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया है। Cyber global cyber security index में इंडिया को टेंथ पोजीशन पे पाया गया है। और ये global cyber cyber security index जो है वो इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनियन ITU इसके द्वारा माने निकाला जाता है डाटा। और फर्स्ट प्लेस पे है अपना अमेरिका, और अपना अमेरिका नहीं माने एक ऐसा अमेरिका जो इंटरेस्ट के इंटरेस्ट पे ही का, किसी का सपोर्ट करता है, इंटरेस्ट ख़त्म, कहानी ख़त्म, खेल ख़त्म। और दूसरा नंबर पे यूके जो बहुत ही क्रूल तरीका से एक टाइम पे बहुत देशों पे राज किया था और आज के डेट में सॉरी तक नहीं कहता। और सऊदी अरेबिया तेल का भंडार, तो सऊदी सऊदी अरेबिया जो आ, जमाल खशोगी जो इनका एक एम्बेसडर था और वो काफ़ी पोल खोला था तो इनको सऊदी अरेबिया का जो प्रिंस है, इनको टर्के में मरवा दिया गया था। तो अब तो टर्के वाले भी सऊदी अरेबिया के साथ ही है और उन्होंने केस सीधे सऊदी अरेबिया को सौंप दिया। पता है एक टाइम तक जब इंटरेस्ट आ जाती है, जब अभी ऐसे भी यूक्रेन और इसके वार चल रहा है तो काफ़ी इंटरेस्ट के कारण ऐसा हो गया है। तो दोस्तों यही था। और अगर दोस्तों आपको ये सब वीडियो थोड़ा भी अच्छा लगता है तो चैनल को ना जो सबसे पहले आप सब्सक्राइब कीजिए, ताकि सबसे पहले जैसे भी मैं वीडियो अपलोड करूँगा ना, आपका पेज पर दिखाई देगा, आप क्लिक करना, दो मिनट टाइम लगेगा, तुरंत अपडेट हो जाना, जाके एग्जाम दे देना। हो सकता है कोई ना कोई एक मार्क्स दो मार्क्स के लिए भी लोग फेल पास हो जाते हैं। तो थैंक यू सो मच, जय हिंद।